प्रेट के में बेनेफिट में बैठा हुआ था चाराजार पांट सो की कॉल में उसके बाद फिर मैंने दो कॉल ओल लिये है एक तालीस हजार पांसो और एक तालीस हजार दो 200 और जो चारो कर चारो में में अक्रोपिट राता है कि जो भी प्रोपिट दसजार से उपर तो उसका 10-15 ऌपैस जो है मैं कोई लिए अधि करना ठेक है Уlassen Erresa से आछ पांटीट मैं ले लिया इंसे मुझे कोई फारता है थेका क्योंकि यह प्योच प्योर प्योचा का पैसा है कि चे घुनी में आपि चुछ में इड़ से长च और आजए द को पहले वीडियो में विदो रहागा उसके बाद में यहे दो एक तालीस हजार दोसो 5arekat гιा क्या लोजीक थां क्या क्रेड माइंडेड था क्या रिस्क्र मनेजमेंट था इसमें मेरा क्या मनी मनेजमेंट था वहीं आप समझते हैं ठीक है अब देखिए मौर्णी में क्या है कि मेरे पहले प्रोफिट आ गया था च्छे जार नो सो और चार सो त्रासी इसमें थोड़ा सा मैं जल्दी निकल गया था क्योंकि मुझे कुछ काम था और फिर मैं निकल गया कि भाई जो आया हुआ प्रोफिट जो स्कूर कर करके जाना है फ सकेंड़ प्रायुरिटी ये था कि भाई लॉस में नहीं जाना थिक argued तो ठीक है 483 दे कहीं गया कुछ लेके तो अंदर में पहले में 41,200 का ट्रेट में लेकर अपना प्रोफिट बनाए और फिर जो यह प्रोफिट जो मेरे को सिक्योर हो गया 3500 का फिर मैं देखा कि नहीं भाई और मार्केट में मुवमेंट आ सकती है क्योंकि HDFC रूखने का नाम ही नहीं नहीं ले रहा था और यही दो एक लोट का मैंने और रिस्क लिया और मैंने 1137 प्रोफिट बूप कर लिया हला कि बाद में यह जिस पॉइंट पर मैंने आउट हुआ उसे काफी ऊपर गया लेकिन चलो ओ मोमाया वाली चीज है ओ माया में नहीं पढ़ना है जो आगया प्रोफिट ओ आगया प्रोफिट मै कि मेरा टारगेट है भाई एक जो अलडी मेरा होल्डिंग है उसी में से कोई एक सेयर मेरे को बाई कर लेने का तो मैंने सीडी सील में मैं बहुत ज्यादा ही भूलि सूझ सीडी सी अलबी अभी एनसी डील का आने वाला है जो आई प्योई समय मैं रखूंगा अगले 20 साल के लिए क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में मैं बताओंगा क्या रिजन है इसको रखने के लिए होल्ड करने के लिए 20 साल तक मैं होल्ड करन क्यों लिया और उसके बाद मैंने ये ट्रेट क्यों लिया ठीक है आगे बढ़ने से पहले मैं ये भी दिखाए तहूं देखे आज का प्रोपिट छोड़कर मेरे एक लाख बीस जार रुपईया पहले से राता है ठीक है ये सीडी सील खरदा हूं उसके लिए मार दिन यह ल और मेरा साथ हजार का प्रोफिट आया फिर जो दूसरा ट्रेड लिया जिसमें तीन सो आया यहां पर प्रोफिट आया और फिर मैं निकल गया ठीक है निकल गया मैं अपने काम में बीजी हो गया ये रैली मैं नहीं पकड़ पाया ये कंसोलीडेशन के बाद ये मैं नहीं प पकड़ा क्योंकि मैं अपने काम में था मैंने इसके बाद से पकड़ा यह वाला पॉइंट जब यह वाला के पास ठीक है एक 4050 के ऊपर निकलने के जब यह कोशिस कर रहा था तो मैंने इसको पकड़ा एक तालीस हजार दो सो वाला और यहाँ पर इस candle पर मैं profit बुक कर गया यहाँ पर देखिए फिर पांच मिनट और पांच मिनट दस मिनट का consolidation है ठीक है जब यह candle को जब इसने break किया तो फिर मैं एक तालीस हजार पांट सो का मैंने लिया और उसको मैं यहाँ पर जाकर निकाल क्योंकि जो मेरा target था मेरा target achieve हो रहा था मैंने निकाल दिया फिर इसकी consolidate करने लगा यह दर P का एक position बनाने के लिए मैं सोच रहा था फिर मैंने नहीं बनाया कोई बात नहीं क्योंकि कोई जरू नहीं दिन बर मार्केट आपको 57 move देगा नहीं पकड़ोगे कोई जरू थोड़ी है कि अभी यहां से अगर मैं P पकड़ रहा था तो भी कुछ मिला रहा था मुझे लेकि हर trade तो आप ही नहीं पकड़ सकते अगर आप ही पकड़ेंगे तो दूसरा आदमी क्या करेगा हर trade ठीक है और यह consolidation phase में तो पकड़ना ही नहीं था मेरे को trade किसी भी हाल में consolidation phase के तो मेरे को trade पकड़ना ही नहीं था तो इसके लिए मुझे तीन opportunity मिला त्रेट पकड़ने के लिए और मैंने तीनो opportunity को मैंने भुनाया मैंने तीनो opportunity को भुलाया यहां से मैं एक P पकड़ना चाहता था लेकिन नहीं पकड़ा और फिर बाद में जब market मैं देखा तो फिर एक और opportunity मिस हो गई जो कि यहां से देखें अगर P का देखें जब यहां से अगर downfall हुआ तो यह भी 100 point का हुआ अगर पकड़ता नहीं भी तो आज मिलता चापचा साथ मिल जाता लेकिन उमो माया है मिलता नहीं मिलता बात की चीज़ है अट परजेंट यही है कि जितना मेरे को मिला क्या होता कि मैं अब अगें मैं यहां पर देख रहाता कि एक जा रहा है मैं एक quantity का जो दो बच कर जो मेरा एक quantity का मेरा practice है ठीक है और दो बच के 20 मिनट वाला जो एक strategy है आज मैं उसको implement नहीं कर पाया क्योंकि मैं अपने काम में involved था और finally market जाकर profit मेरा इतना आया और finally market जाकर close out दिया है 4350 के आसपास में अब कल देखेंगे कल तरजड़ है weekend है weekly expiry है आज का profit इतना फाइनली मैं लेके जा रहा हूं ठीक है आज का profit finally मैं इतना लेके जा रहा हूँ कल का कल देखेंगे कि अब कल फिर new से start करेंगे कल फिर zero से start करेंगे ठीक है में प्रायोरिटी यह है कि जो फर्स्ट प्रोफिट आजाए उसको सेक्यूर बचा कर लेकर जाना है उस प्रोफिट के से ही काही रिस्क लेना है